हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो देखिए लास्ट डे मैंने जो है वेंडर की एंट्रीज जो है आपको भेज दी है सारी एटीन एंट्री, लेकिन उसमें से नाइन एंट्रीज मैंने उसमें डिस्क्राइब की है, आपको समझाई है। तो बची हुई नौ एंट्रीज जो है वेंडर की बुक में क्या होगी वो अब मैं एक बार आपको बता देता हूँ। और पहले भी मैंने बताया कि वैसे एंट्रीज तो एटीनथ है, तो कई बार स्टूडेंट्स को लगता है कि एंट्रीज तो बहुत सारी है, लेकिन क्वेश्चन के अंदर इतनी सारी एंट्रीज जो है वो सारी की सारी काम नहीं आएगी, पर एटलीस्ट दस एक एंट्रीज जो है वो काम आती है। लेकिन एंट्रीज सिंपल सी है, एक बार आप समझ लेंगे तो नंबर ऑफ एंट्रीज से कोई फ़र्क उसमें पड़ता नहीं। तो कल लास्ट जो एंट्री थी वो मैंने आपको कराई थी कि रियलाइजेशन एक्सपेंसेस अगर हम पे करते हैं तो वो आप लोगों ने पढ़ा है कि इलेवन ट्वेल्थ से ट्वेल्थ फर्स्ट ईयर दोनों में आपके आया था कि रियलाइजेशन एक्सपेंसेस अगर पे करते हैं तो उसकी एंट्री अपन क्या करते हैं, realisation account debit to bank. तो वो एंट्री तो अपन ने कल कर ली थी, लेकिन उसी एंट्री के अंदर एक और चीज़ भी है कि अगर कई बार ऐसा होता है कि रियलाइजेशन एक्सपेंसेस पेमेंट करने का जो बर्डन होता है वो तो बेसिकली किसके ऊपर होता है, वो वेंडर पर ही होता है, बेचने वाले पर। पर कई बार वो उस बर्डन को परचेजर पे डाल देता है कि भाई अगर आप चाहते हो कि हमारी कंपनी जो है उसका आप अमालगमेशन करना चाहते हो, उसको टेक ओवर करना चाहते हो, तो जो एक्सपेंसेस होंगे अमालगमेशन के वो भी आपको ही पे करने पड़ेंगे, यू हैव टू पे। तो उस कंडीशन में क्या होता है कि परचेजर उसको बोल देता है कि भाई ठीक है तुम अभी एक्सपेंसेस पेमेंट कर दो और मैं तुमको वापस वो पैसा जो है रिटर्न कर दूंगा। तो उस कंडीशन में हम जो एंट्री करेंगे वो एक्सपेंसेस टू बैंक नहीं करेंगे, हम कोई एक्सपेंसेस किसी के बिहाफ से करते हैं। जैसे कि मान लीजिए अगर एक्स ने हमको कहा कि वाई को पेमेंट कर दो, तो अपन वाई टू बैंक एंट्री नहीं करके अपन एंट्री एक्स टू बैंक ही करते हैं, क्योंकि अपन को वाई से कोई मतलब नहीं। तो वैसे ही एक्सपेंसेस का पेमेंट अगर परचेजिंग कंपनी ने बोला है कि भाई आप एक्सपेंसेस का पेमेंट करो, तो उसकी entry purchasing company to bank होगी। मतलब एक तरह से हम ये मानेंगे कि हमने परचेजिंग कंपनी को पैसा उधार दिया। फिर उसके बाद जब वो वापस हमको पैसा देगी तो उसकी एंट्री कर देंगे बैंक टू परचेजिंग कंपनी। तो जिससे क्या होगा कि वो दोनों एंट्रीज जो है वो आपस में कट जाएगी और हमारी बुक्स के अंदर उसका ओवरऑल कोई इम्पैक्ट नहीं रहेगा। उसके बाद नेक्स्ट एंट्री होती है प्रीमियम चुकाते हैं अगर रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर और प्रेफरेंस शेयर्स पर। यहाँ मैंने थोड़े शॉर्ट वर्ड लिखे हैं बिकॉज मैंने आपको पूरा पूरा जो वर्ड है वो आपको जो एंट्री दी है उसके अंदर ऑलरेडी लिख दिए हैं, तो इसलिए मैंने यहाँ पे पूरा उतना डिटेल उसको डिस्क्राइब नहीं किया है। तो प्रीमियम और redemption of debenture and preference share, तो आप अगर अपने रिडम्पशन जो है पर डिबेंचर्स और प्रेफरेंस शेयर को प्रीमियम देते हो तो ये आपके लिए लॉस है। और जैसे कि परचेजर की बुक में परचेज मेथड में सारा नुकसान फ़ायदा किस में जाता था, गुडविल में, और मर्जर मेथड में सारा नुकसान फ़ायदा कहाँ जाता था, जनरल रिजर्व। तो वैसे ही वेंडर जो है उसकी बुक में जो भी फ़ायदा नुकसान होगा तो वो सारा का सारा फ़ायदा नुकसान आप जो है वो कहाँ लेके जाओगे, रियलाइजेशन में। तो कोई भी नॉमिनल अकाउंट होता है, लाइक जैसे पी एंड एल है या आपका ये रियलाइजेशन अकाउंट खुद भी है, तो नॉमिनल अकाउंट के अंदर ये रूल होता है कि जो एक्सपेंसेस होंगे, जो लॉसेस होंगे, तो वो उस अकाउंट में अपन क्या करेंगे, डेबिट करेंगे, और बाकी वाली चीज़ें जो है इनकम सोर्सेज होती है उस कंडीशन में उस अकाउंट को क्रेडिट करेंगे। जैसे मान लीजिए लॉस हुआ तो पी एंड एल अकाउंट डेबिट होगा और फ़ायदा हुआ तो पी एंड एल को अपन क्या करते हैं, क्रेडिट। तो वैसे ही आपको एक थीम इसमें पकड़ के रखनी है कि भी जब जब किसी भी रीज़न से आपके वेंडर को नुकसान होगा तो रियलाइजेशन को डेबिट करना है और किसी भी रीजन से अगर उसको फ़ायदा होता है तो रियलाइजेशन को आप उसमें क्या करेंगे, क्रेडिट। तो यहाँ पर अपन रियलाइजेशन अकाउंट जो है वो डेबिट करके और जो हमने प्रीमियम दिया है premium on redemption of debenture, चाहे premium on redemption of preference share, तो वो दोनों रिडम्पशन के प्रीमियम्स को जो है वो क्रेडिट करके उसका अकाउंट क्लोज करेंगे। इससे रिवर्स भी हो सकता है, क्योंकि आप बिजनेस को बंद कर रहे हो तो ऐसी पॉसिबिलिटीज़ है कि भाई आप उनको कह दो कि भाई हमारे पास देने के लिए पैसा सफिशिएंट नहीं है और हम आपको जितना आपका ड्यू है उससे भी कम पेमेंट आपको करने वाले हैं, तो उस कंडीशन में वो कहलाएगा discount on redemption of debenture and preference shares. तो जैसा आपको भी नोटिस करा दिया कि जब आपको फ़ायदा हो किसी भी रीज़न से तो उस कंडीशन में आप रिवर्स करोगे रियलाइजेशन को, डेबिट से क्रेडिट करोगे, तो discount on redemption of debenture debit हो गया, आपका discount on redemption of preference share भी डेबिट हो गया, टू में किसका नाम आ गया, टू रियलाइजेशन अकाउंट, तो जिससे ये आपका अकाउंट जो है वो क्या हो गया, रिवर्स। अब उसके बाद नेक्स्ट एंट्री है नंबर ट्वेल्व, रियलाइजेशन पे प्रॉफिट होना। तो जैसा आपको पता है कि जैसे अगर हमने पार्टनरशिप पढ़ी तो पार्टनरशिप में जो पार्टनरशिप फर्म जब रियलाइजेशन अकाउंट बनाती थी तो उसका जो फ़ायदा नुकसान हुआ करता था तो वो अपन कहाँ ट्रांसफ़र करते थे, पार्टनर्स को। लेकिन यहाँ पर पार्टनरशिप की जगह ये है कंपनी, और कंपनी के आपको वेरी वेल नोन होना चाहिए या होगा ही कि कंपनी के जो ओनर है वो आपके इक्विटी शेयर होल्डर्स होते हैं। तो इक्विटी शेयर होल्डर्स के द्वारा जो भी फ़ायदा या नुकसान होता है वो बियर किया जाता है। Preference share holders, debenture holders, इनको कोई लाइबिलिटी जो है किसी तरह की नहीं दी जा सकती। लेकिन इस चीज़ का फ़ायदा भी है और वो फ़ायदा भी आपको आगे इन्हीं एंट्रीज में मिलेगा कि कंपनी के पास जितना भी प्रॉफिट है, रिजर्व है, जो कुछ भी होता है, तो वो सारा का सारा उसका जो हिस्सा, हिस्सेदारी जो होती है वो सिर्फ इक्विटी शेयर होल्डर्स ही लेते हैं। प्रेफरेंस शेयर डिबेंचर सिर्फ अपना पैसा लेंगे और अपना जो रिटर्न है जो कि फिक्स है, प्रेफरेंस शेयर का डिविडेंड, डिबेंचर का इंटरेस्ट ऑलवेज फिक्स होता है, तो वो उतना ही उनको देंगे। तो अगर रियलाइजेशन में प्रॉफिट हुआ तो आप जो है इक्विटी शेयर होल्डर्स को जो है वो क्या करेंगे, डेबिट। जैसे आपको पता है कि कोई भी अकाउंट अगर हम बनाते हैं तो उसकी क्रेडिट की जोड़ ज़्यादा होती है, डेबिट कम होती है, तो प्रॉफिट जनरेट होता है। तो प्रॉफिट होगा तो एंट्री बनेगी realisation to equity share holder, और अगर लॉस होगा तो उसकी रिवर्स एंट्री बन जाएगी equity share holder account debit to realisation. अब उसके बाद जैसे मैंने आपको बता भी दिया इन शॉर्ट अभी कि जो भी प्रॉफिट्स होंगे कंपनी के, रिटेन, रिजर्व एंड सरप्लस जो भी है वो सारे के सारे आप किसको दे दोगे, इक्विटी शेयर होल्डर्स को, तो उसकी एंट्री बनेगी reserve and surplus account debit to equity share holder. मैंने सबके नाम नहीं लिखे हैं एक एक के, वो मैंने यहाँ पे लिख दिया है। जैसे मान लीजिए पी एंड एल हो, जनरल रिजर्व हो, वर्कमैन कंपनसेशन फंड हो, कैपिटल रिजर्व हो, तो एंट्रीज मैंने आपको भेज दी है। एंट्री आप भले बोर्ड से देख के ना लिखें, जो मैं इसको समझा रहा हूँ उसको एक बार आप समझ लें, जैसे कि क्वेश्चन के समय फिर आराम से आप एंट्रीज को बना सकें।
अब रही बात कि जब प्रॉफिट हुआ तो आपने किसको दिया, इक्विटी शेयर होल्डर्स को, तो नेचुरली जब उसको लॉस होगा, कंपनी के अंदर कोई घाटा पड़ा होगा, तो वो भी किसको शेयर करना पड़ेगा, इक्विटी शेयर होल्डर्स को। तो उसकी रिवर्स एंट्री होगी, equity share holder account debit होंगे और टू में आएगा लॉस या डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंस, जैसे कि प्रिलिमिनरी एक्सपेंस है, पीएनएल का डेबिट बैलेंस है, discount on issue of shares है, या डिबेंचर है, या फिक्टिशियस एसेट्स। मैंने यहाँ पे दो वर्ड लिखे हैं जानबूझ के एज अ नॉलेज के आपको उनको बा-, उनके बारे में पता होना चाहिए। एक तो होता है फिक्टिशियस एसेट्स, जो पहले भी परचेज मेथड में मैंने ऑलरेडी बता दिया। फिक्टिशियस एसेट्स का मतलब होता है कृत्रिम संपत्तियां, जैसे कि डिस्काउंट है, आपका अंडरराइटिंग कमीशन है, मतलब ऐसे एक्सपेंसेस या लॉसेस जिनको हमने अभी तक रिटर्न ऑफ नहीं किया, बेसिकली वो कोई एसेट्स नहीं है जो हमको पैसा जनरेट दे के, पैसा जनरेट करके देगी, बल्कि वो एक आर्टिफिशियल एसेट्स है। तो इसीलिए उसको अपन बोलते हैं हिंदी में कृत्रिम संपत्ति और इंग्लिश में बोलते हैं फिक्टिशियस एसेट्स। काफ़ी लोग इसको इनटेंजिबल एसेट्स और फिक्टिशियस एसेट्स को एक ही मान लेते हैं, लेकिन ये बिल्कुल अलग है। इनटेंजिबल एसेट्स तो आपकी होती है गुडविल, पेटेंट, कॉपीराइट, ट्रेडमार्क, ये सब, और ये फिक्टिशियस एसेट्स होती है। इनटेंजिबल से तो चलिए फिर भी पैसा मिल सकता है, पेटेंट, कॉपीराइट, ट्रेडमार्क आप बेच सकते हैं, लेकिन फिक्टिशियस से आपको कुछ भी नहीं मिलता। और वैसे ही एक और एक्सपेंसेस होता है डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंस। तो रेवेन्यू एक्सपेंसेस का मतलब ये होता है कि आप बिजनेस को चलाने के लिए जो आयगत खर्च करते हैं उसको अपन क्या बोलते हैं, रेवेन्यू एक्सपेंस। लेकिन अगर हम उस रेवेन्यू एक्सपेंसेस को लंबे समय के लिए थोड़ा-थोड़ा करके राइट ऑफ करते हैं तो वो बन जाता है डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंस। इसमें मेनली दो तीन खर्चे आते हैं। एक तो आता है हैवी रिसर्च एक्सपेंस और हैवी एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंस। तो रिसर्च और रेवेन्यू जो एक्सपेंस है वो उसी कैटेगरी में आता है, एडवर्टाइजमेंट भी आपके रेवेन्यू एक्सपेंस की कैटेगरी में आता है। लेकिन अगर आपका ये एक्सपेंस बहुत बड़ा अमाउंट है और आप उसको धीरे-धीरे करके रिटर्न ऑफ करोगे साल दर साल, तो वही खर्चा आपका स्थगित आयगत खर्च बन जाता है। स्थगित का मतलब जिसको धीरे-धीरे करके आप आगे आगे ले जाकर उसको रिटर्न ऑफ करते हो। अब रही बात इसमें नेक्स्ट अगले जो है नेक्स्ट एंट्री की, तो नेक्स्ट एंट्री के अंदर आप प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को पेमेंट ड्यू करते हो। तो एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि ये जो होल्डर अकाउंट है, जैसे प्रेफरेंस शेयर, इक्विटी शेयर, तो जिस भी एंट्री में आप उनका बैलेंस बढ़ाना चाहते हो तो इक्विटी शेयर होल्डर्स जो है वो क्रेडिट होंगे, प्रेफरेंस शेयर होल्डर क्रेडिट होंगे, और जिस भी तरह से आप उनके बैलेंस को कम करना चाहते हो तो ये होल्डर अकाउंट जो है वो क्या होंगे, डेबिट। क्यों? क्योंकि इक्विटी प्रेफरेंस शेयर लाइबिलिटी होती है, उनका बैलेंस क्रेडिट होता है। तो जब जब आप उनको एंट्री में क्रेडिट करोगे तो उनका बैलेंस बढ़ेगा, और जब आप उसको डेबिट करोगे तो उनका बैलेंस घटेगा। तो मतलब कि बेसिक बेसिक फंडामेंटल चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, जिससे एग्जाम में कभी भी एंट्री उलट ना जाए कि आप रिजर्व टू इक्विटी की जगह इक्विटी टू रिजर्व कर दो। तो फंडामेंटल चीज़ें अगर अच्छे से क्लियर होती है तो कभी कोई किसी तरह का कंफ्यूजन आपको नहीं रहता। तो प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स का पेमेंट ड्यू करेंगे तो उसकी एंट्री बनेगी preference share capital to preference share holder, और प्रेफरेंस शेयर को पेमेंट करेंगे तो प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को जो प्रेफरेंस शेयर हमको मिले हैं, मतलब जब परचेजर की बुक में हमने एंट्री करी थी तो हमने परचेज कंसिडरेशन का क्या किया था, पेमेंट किया था, जिसकी एंट्री हमने करी थी लिक्विडेटर ऑफ एबीसी जो भी होता था, to equity share capital to preference share capital to bank. तो वहाँ पर जो आपने इक्विटी को जो पेमेंट किया है, जो प्रेफरेंस को पेमेंट किया है, जो डिबेंचर्स को पेमेंट किया है, तो वो सब उनसे जो मिला है वही हमको इनको लौटाना है, ना तो कम ना ज़्यादा। लेकिन अगर आपने इनको ज़्यादा पैसा दिया है तो वो ड्यू के समय चला जाएगा, जैसे 1 लाख की जगह एक दस दिया तो 10,000 का प्रीमियम भी आ सकता है, और कम दिया है तो वो डिस्काउंट भी आएगा। और उसका जो प्रीमियम डिस्काउंट है उसकी एंट्री मैंने आपको पहले से लिखवा दी कि अगर आप ज़्यादा या कम देते हो तो उसका फ़ायदा नुकसान जो होगा वो आप उनके जो है अकाउंट के अंदर ट्रांसफ़र करोगे रियलाइजेशन के अंदर, ठीक है ना। तो यहाँ पर कम ज़्यादा दिया या जितना भी दिया वो इस एंट्री में एडजस्ट होगा, लेकिन जितना मिला है प्रेफरेंस के लिए वही प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को आपको देना है, ना तो उसको कम करना है ना ज़्यादा। तो प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स के लिए 99% क्वेश्चन जो अपन ने किए हैं प्रेफरेंस ही मिले हैं, तो एंट्री करेंगे preference share holder to preference share of purchaser, पूरा नाम भी लिख सकते हैं, ट्रांसफरी कंपनी या परचेजिंग कंपनी। और इक्विटी शेयर मिले हैं तो टू इक्विटी शेयर, और बैंक पेमेंट किया है तो टू बैंक का नाम इसमें आएगा। अब उसके बाद जैसे आपने फाइनली प्रेफरेंस शेयर का पेमेंट किया है तो वैसे के वैसे इक्विटी शेयर का पेमेंट भी ड्यू होता है, तो उसकी एंट्री होती है payment due to equity share holders, तो एंट्री बनेगी equity share capital to equity share holder. और इक्विटी शेयर में भी एज it is बिल्कुल उसी तरीके से जो हमको इक्विटी शेयर के लिए पहले से मिला था, इक्विटी शेयर मिले हैं, प्रेफरेंस शेयर मिला है, कैश मिला है, वो उसको पेमेंट कर देंगे। और जैसे ही आप इक्विटी शेयर का पेमेंट करते हो आपका equity share holder account close हो जाता है। और इस क्वेश्चन के अंदर जब भी आप ये करेंगे वेंडर की बुक, तो मोस्टली इसके अंदर एंट्रीज आपसे जो है जनरल एंट्रीज सारी सारी नहीं पूछी जाती है, बल्कि आपसे इसके अंदर अकाउंट पूछे जाते हैं। तो मेनली इसके अंदर रियलाइजेशन अकाउंट हो गया, इक्विटी शेयर होल्डर्स का अकाउंट हो गया, परचेजर जो है परचेजिंग कंपनी उसका अकाउंट, और ये जो शेयर्स दिए इनके अकाउंट। तो इसमें इस तरीके से सिस्टम सेट होता है कि एक रियलाइजेशन अकाउंट के अंदर जो प्रॉफिट लॉस होता है वो इक्विटी में ट्रांसफर होता है, लेकिन उसके बाद आपका परचेजिंग कंपनी का रियलाइजेशन का, आपके रियलाइजेशन का तो जैसे बता दिया वो तो आपको आंसर निकालना है। तो परचेजिंग कंपनी है, इक्विटी शेयर होल्डर्स है, प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स है, उनके जो शेयर्स मिले उनके अकाउंट है, वो सारे के सारे अकाउंट आपके जो है ऑलवेज क्या हो जाते हैं, इक्वल। और कई बार ऐसा होता है कि आपको वहाँ से जो शेयर्स मिले हैं या परचेजर ने जो है वो एसेट्स नहीं ली और आपने उसको बेच दिया और आपने काफ़ी सारे कैश ट्रांजेक्शन्स कर दिए, तो कैश अकाउंट में भी बैलेंसिंग फिगर आपको इक्विटी शेयर होल्डर निकालना है कि जो पैसा हमको मिला है उसमें कुछ चेंजेस हो गए हैं और अब जो पैसा बच रहा है वो हम इक्विटी शेयर होल्डर्स को देने वाले हैं। तो ये छोटी छोटी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है और लास्ट वीडियो और इस वीडियो में मिलाकर मैंने आपको जो है वो कंप्लीट वेंडर की बुक्स जो है वो बताई है। तो आप इसको अच्छे से देखें, जिससे कि दो तीन क्वेश्चंस जो है वो वेंडर की बुक में मैं आपको करके बता दूँगा। और उसके बाद लेसन में कुछ विशेष बचेगा नहीं, दो मतलब कुछ एटलीस्ट कम से कम जैसे पाँच छः वीडियो तो बनाने ही पड़ेंगे मुझे, तब ये जाके लेसन कंप्लीट होगा। लेकिन ये लेसन पूरा एक यूनिट जो है उसको कंप्लीट करता है तो उस हिसाब से अगर आप इसको ढंग से देखिए, समझिए, और अगर कोई दिक्कत हो तो आप ज़रूर जो है मुझे बता सकते हैं। Thank you.